कि निटाजी आपके किस्ताव कायक्रम था मदवन है तिके निकाय चुनाव जल्द ही होने वाली है और हमारा है कि हम चुनावी मूड में रहते हैं तो उसी तरह हम हर अपने नगर पंचायत नगर पालिका और वाडवार हम चुनाव की तैयारी में लोगों को अपने लोगों को बराबर जगाते रहते हैं तो उसी परिपेच में मधवन चुनाव की तैयारी को लेकर एक कारेकरम जन्सभा रखा गया था सर एक चीज और आप कहते हैं कि देश में एक शिच्छा होना चाहिए हमारे हां जिसका दौजाग तो यह क्या नीजी विद्ध्यालियों को लेकर क्या है आपके दिल में बंद नहीं सवाल आपका रेखिए जो पाठेकरम प्राइबेट में फढ़ाते हैं वही पाठेकरम सरकारी में लगव पर एक समान हो गया जो गरीब कमजोर हैं दुनिया के तमाम देशों में शिक्छा तक यह तो वहीं यहां कर दो हूँ अब इसमें प्राइबेट तो बंद नहीं सवाल आपसे है कि जो महुं सदर के बिधाया के आप पहते हैं कि वह हमारा सिंबल है और कंडिटेट सपा के हैं तो आप अपना सिंबल उसे लेना चाहेंगे कि वह ही रहे कि देखे अभी तब तो जो इली ने करवाई किया है पूरी हमको जानकारी नहीं है कि क्या क्या आरूप तैट हुआ है वह आरूप जब मिल जाएगा तब उसके बाद हम उसके कानूनी सलाह ले करें हम कारवाई करें मैंनपूरी में आप प्रत्यासे उता लेंगे हमने वहां के कानपूर मंडल के नेताओं से राय लिया और प्रदेश सवराष्टी कमेटी से बाच्चीत की तो लोगों ने कहा कि चुना होनों लड़ना चाहिए तो कल कारेक्रम हम लोगों का इटावा में तो वही कारेक्रम म सब्सक्राइब रमेश प्रजापती से प्रत्यासी है और मैंपूरी में सुहिल भारती समाझ पार्टी से रमाकंद कश्य प्रत्यासी है सब्सक्राइब तो आप किस नजरिये से बिंपल यादो को नेता हैं और मुख्यमंत्री की पतनी है और नेता है सब का हक है जब पचास परसेंट अबादी है तो हम तो लड़ाई जैसे महिला समिदान आपके जिले में शुरू करने जा रहा है हमारी कोशिश है कि 50% सीट अरक्षित कर दिया जाए लोक सभव इधान सभव में जैसे निकाय चुना और पंचय चुना में है उसे अरक्षित कर दिया जाए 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 नहीं आप सब्सक्राइब कर दोनों अपने हैं सब्सक्राइब कर दोनों अपने हैं कि अमारी कर दोनों याए जाए